विकासकर्ण स्वारगाट की ग्राम पंचायत तन्बोल के गाउं नाल का विनोध कुमार जिंदगी में आने वाली कठिनाईयों को गोज ना समझते हुए बिना हाथों के भी हर मुश्किल को पार करते हुए अपने जरूरतें पूरी कर रहा है वर्ष 1992 में जन्में विनोध के जन्म से ही दोनों हाथ नहीं थे जिसके बाद भी विनोध ने हिम्मत नहीं हारी और घर के सदस्यों की गैर मौजूदघी में विनोध अपना हर काम स्वयम करने लगा विनोद ने तन्मोल स्कूल से अपनी बाहर्मी की पढ़ाई पूरी करने के बाद E ग्रेड में BCA की पढ़ाई भी पूरी की जिसने बारशिक परीक्षाऊं में बिना हाथों के भी विनोद ने समाने विध्यार्थियों की तरह पेपर दिये विनोद ने अपने पसंदिदा खेल वालीबॉल में जिलस तर तक स्कूल का नाम भी रोशन किया है विनोद सभी फोर वीलर यहां तक की ट्रक भी आसानी से चला लेता है विनोद को सरकार से दिव्यांग पेंशन भी मिलती है लेकिन इतनी पढ़ाई करने के बाद भी नौकरी ना मिलने का विनोद को सरकार से मनाल भी है एलिए , मैं को सबसे पहले गाहणार में अबना फ्राइम्री स्कूलस घाुस में आये फ्राइम्री की फिर उसके बाद पर उसके बाद पंजाब टेक्निकली उनिवस्टी से मैंने बीशिये की बीशिये का कोर्स पूर हो गिया इसके बाद फिलान हुए जैसे मतलग जो भी मैंने एक्जाम दिये उनमें कोई एक्स्टाइब नहीं होता था जैसे नॉर्मल मतलुब देपरों रसे भी नॉर्मल हो है इस उनमे मेरे को थोड़ा और फीडोट अधिया है मतलुब फिर उसके बाद मैंने मेंट करना स्टार्ट दिया अब मेरे को मतलुब कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल मतलुब बड़ी असे अर्जस्ट कर दो भी नॉर्मल मतलु वाहँ आज वैसे पोड़ा निये घर ने से लेकिन में दो ही थे इस में क्रिट और बॉलीबॉल बॉलीबॉल में मैंने मुलों डिस्टिक लेवल लेवल तक बॉलीबॉल खेला है तक व्लीबॉल में मैंने मत्सोच छोटी गाडी से देखे परी से बड़ी गाडी चला लीताओं ती तूरी लगकर भी चला के देखाने वैसे अगर ट्राइ करेंगे दुआरा सबसे बहले दूने सरकार से यही बहुनना जाता हूं धन्यवाद करना जाता हूं यहीं ही ततरफ ही मेरे को मत्लों इन्हों एक साथ पहली पह्राण दोना थोड़ा हां मेरे को सरकार से यह दर्खवास्त दिय और थोड़ा मलाल जीए कि मेरे इतनी पढाई होने के बाब yönाक्री नि Hell It Wasi a Hagi किकलogy ग्री मिल जाए तो आपना जीवता सब ओन वोलादा हिमाशल दस्तक वेफ टीवी के लिए स्वारगाट से राजेंद्र ठाकुर